यूपी में इन दिनों गैंक्स्टरों पर लगातार गहर जारी है चाहे वो पुलीस का हो या फिर गैंक्स्टर के साथियों का अभी हाली में हमने आपको एक खबर बताई कि उत्तर प्रदेश के जहांसी में कुख्याद गैंक्स्टर राशित कालिया को यूपी स्टेफ ने एक एंकाउंटर में ठोक दिया इस घटना को बीते भी दो दिन नहीं हुआ कि यूपी के मेरट में एक और गैंक्स्टर को मौण की घाड उतार दिया गया है हलाके जो गैंक्स्टर इस गैंक्सटर में मारा गया है वो कुछ दिन पहले ही जेल से भाहर आया था लेकिन इसके मामले में थोड़ा सा अलग हैंकल देखने को मिल रहा है दरसल यूपी के मेरट जिल्यक के कंकर खेडा इलाके में सोमवार रग दोस्ट के घर गैंक्सर पार्टी में गया था जिसके संदिक्द हालत में मौत हो चुकी है अब से कुछ दिर पहले परिवार वालों को जब इसके जानगारी होई तो परिवार वाले गैंक्सर के दोस्तों पर हत्याका रूप लगा कर पुलीस को तहरिर दे रही है पुलीस ने फिलाल शब को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है कंकर खेडा थाना प्रभारी देवेश कोमार सिंग ने कहा है कि मंगलबार को धाने के बाहर पहुचे गैंक्सर के परिवार वाले ने ब्रतक गैंक्सर के दोस्त पर हत्याका रूप लगाते हुवे तहरिर दी है इसमें कंकर खेडा गैंक्टर के परिवार वालों ने कहा है कि पास दिन पहले उसका 24 साल का भाई साहिल जेल से छोटकर घर आये था वो मुआर के रात वो और उसका भाई साहिल दोनों घर पर थे इसी दोरान गोवेंपूर इलाके के रहने वाले कविश पाल नाम के एक प्रेक्टी वहां पर पहुंसते हैं कविश ने साहिल से कहा कि उसके घर पर एक पार्टी है जहां पर उसकी बुगा भात नौत ने आई है ये बखा कर उसके साथ चलने के जेत्पन है लगा इसके बाद साहिल कविश के साथ उसके घर गया वहीं देर रात तक जब घर नहीं आया तो परिवार वालों को उसके जिंता होने लगी तेरा जब कभिश उनके घर पहुँचा तो यहाँ पर उसने बताए कि साहिल उट नहीं रहा है कि सुनकर साहिल के परिवार वालों के होश उट गए आनन्फानन में वो लोग कभिश के घर पहुँचे पोस्टमाटम के लिए भेजा गया है, पोस्टमाटम के रिपोर्ट आने के बाद आगे की कारिवाई खेजाएगी, फिलाल युवक्स जब पोस्टाच के जा रही है, अब गैंक्टर साहिल की बहुत कैसे हुई, ये पोस्टमाटम रिपोर्ट के बाद को ऐसा होगा, लेकिन आप जानना चाहते हैं, इस खबर पर अपडेट रहना चाहते हैं, तो आफ हमारे चनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपको साहिल गैंक्टर के केस में एक एक बाते हम बहुत ही बिस्तार से बताते रहेंगे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया